नमस्कार, मेरा नाम है दिव्यांशी और आप देख रहे हैं दी लल्लनटॉप की पड़ताल। Social media पर एक पुलिसकर्मी की तस्वीर तेजी से वायरल हो रही है। वायरल तस्वीर में पुलिसकर्मी हाथ में गुलेल लिए उसे चलाते हुए नजर आ रहा है। तस्वीर के आधार पर सोशल मीडिया यूजर्स दावा कर रहे हैं कि पुलिसकर्मी ने बेतुका सवाल पूछने वाले रिपोर्टर को गुलेल से मारा। वायरल पोस्ट की कैप्शन का हिंदी अनुवाद कुछ इस प्रकार से है। युगांडा के नए नियुक्त हुए पुलिस प्रवक्ता ने बेतुका सवाल पूछने के लिए एक न्यूज रिपोर्टर को गुलेल से मारा। कई और सोशल मीडिया यूजर्स ने भी इसी तरह के दावे शेयर किए। दी लल्लनटॉप ने वायरल दावे की सच्चाई जानने के लिए पड़ताल की। हमारी पड़ताल में वायरल तस्वीर के साथ किया जा रहा दावा भ्रामक निकला। तस्वीर में पुलिस प्रवक्ता जब्त किए गए फैक्ट्री निर्मित गुलेल को इस्तेमाल करने के तरीके और इन्हें दंगों में इस्तेमाल करने के बाद नुकसान की बात कर रहे हैं। वायरल तस्वीर की पड़ताल के लिए हमने सभी वायरल दावों को खंगाला तो हमें एक दावे पर 13 मार्च 2022 को राऊ सिकंदर नामक ट्विटर अकाउंट से किया गया एक कमेंट मिला। इस कमेंट में शेयर हो रही तस्वीर के असल वीडियो का लिंक भी मौजूद है। युगांडा पुलिस द्वारा रखी गई प्रेस कॉन्फ्रेंस को ये वीडियो यूबीसी टेलीविजन युगांडा नामक यूट्यूब चैनल पर 13 अप्रैल 2021 को पोस्ट किया गया था। वीडियो के कैप्शन का हिंदी अनुवाद कुछ इस प्रकार से है। युगांडा पुलिस ने गुलेल गिरोह के खिलाफ कड़ी चौकसी की। वीडियो में मिली जानकारी के मुताबिक युगांडा पुलिस देश को अस्थिर करने के लिए गुलेल का उपयोग करके आतंकवादी गतिविधियों का व्यापार करने वाले एक आपराधिक गिरोह के बारे में जांच कर रही है। साप्ताहिक ब्रीफ में मीडिया को संबोधित करते हुए पुलिस के प्रवक्ता फ्रेड एनंगा ने कहा कि कुछ संदिग्धों को पहले ही पकड़ लिया गया है और बाकियों की तलाश जारी है। पुलिस प्रवक्ता अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में फैक्ट्री निर्मित catapults यानी गुलेल को इस्तेमाल करने का तरीका भी बताते हैं। पूरा वीडियो देखने पर यह साफ है कि पुलिस प्रवक्ता ने किसी भी न्यूज़ रिपोर्टर को गुलेल से नहीं मारा। गुलेल इस्तेमाल करने का तरीका बताते वक्त भी किसी भी प्रकार के पत्थर या मेटल बेयरिंग का उपयोग नहीं किया गया था। साथ ही दी लल्लनटॉप ने युगांडा पुलिस प्रवक्ता फ्रेड एनंगा से संपर्क कर शेयर हो रहे वायरल दावे पर जानकारी मांगी तो उन्होंने ट्वीट कर इस दावे का खंडन किया। फाइनल नतीजा, हमारी पड़ताल में वायरल तस्वीर के साथ किया जा रहा दावा भ्रामक साबित हुआ। वायरल तस्वीर साल 2021 में युगांडा पुलिस की क्राइम इंटेलिजेंस द्वारा रखी गई एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में पुलिस प्रवक्ता फैक्ट्री निर्मित गुलेल का जखीरा जब्त करने के बाद उसके इस्तेमाल करने के तरीके को बता रहे थे। आपके लिए ये पड़ताल की है हमारी साथी अनुष्का ने। देखते रहिए दी लल्लनटॉप। शुक्रिया।